दोसरे वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो प्रोसीजर होता है तो दोस्तौ में आपको बता देना चाहते हो जो तरी के सेth बात करने कहरते हैं और अपना ने रिते। चीज़ एमारे अब इही पर दूसरे जो चीज में बात करने वाला हूं वो अन्लाइन मोड की अब यहाँ पर अगर आप एक एक स्टूडेंट हो मुंबई रीजन में पूरे नाकपूर ना शिक या फिर अमरावती रीजन में से किसी और की रीजन में क्या करना तो यहां पर मुझे थोड़ी देर में आपको जो पूरा एक notification होगा या सारी चीज होगी वो मुझे यहां पर क्या देखने मिल जाएगे देखिए आपका एक notification यहां पर पूरा tentative plan एक जो release किया गया आपके admission cell दोरा वो यहां पर मैं आप से क्या discuss करने माल हो यहां पर देखि of education secondary and higher secondary master state द्वारा release किया गया यह आपका क्या है एक circular जहां पर पूरा tentative tentative innocence क्या बताया गया एक schedule दिया गया है एक graph schedule दिया गया है यह fixed schedule नहीं इसमें अदलर बादल हो सकती है ठीक है क्योंकि यह जब release किया गया है तब तक result declared नहीं हुआ है सबसे पहले आपको की प्रशीजर्चेशर किया और सबसे पहले आपको एक mock demo registration दिया जातर है students के अब mock demonstration क्या होता सर्प देखो mock demonstration मतलब क्या होता है देखो सबसे बहुत है आप माँ डेमर एक्जिस्टेशन कर देता है फिर अक्च्छल स्टूडेंट एक्जिस्टेशन मतलब दोस्तों यह हो गया कि अब आक्च्छल में आप क्या गरोगे आपकी जो डिटेल्स है वो फुल्फिल करोगे मतलब सर आपकी परसनल डिटेल्स हो हो गई हां आपके डेट अब बर्त हो गया हां आपको कॉंटक्ट अमबर आपकी इमेल आईडी आपका टेंथ का स्कूल यह सारी चीज़े क्या आप से मांगे जाए और वह सारी चीज़े आपको क्या फुल्फिल करनी रही और आपको बता दू यह आपका स्टार्ट हो चु आपकी चालू हो चुकी है और आपको क्या आप इसको भर सकते अगर अगर अपके फिलफ नहीं किया तो अभी जाकर कर देज़े ज़े पर दूसरी चीज़ क्या है अब यहां पर आपने पार्ट न का फॉर्म भरा ना उसकी वरिफिकेशन की जाएगी कि आपने सारे इन्फ पॉर्मिशन होंगी ना वो किसको देच चुका होगा तो आपके अपको एक गाइड्लेंग्स का दी जाएगी अब यहां पर क्या होगा तो अब आपका क्या होगा रेजिस्ट्रेशन वेरिफिकेशन शुरू हो गई अब यहां पर जूनियर स्थरों प्यानि गॉलिप्स य पर दूसरी बात क्या होगा जब आप का पहला फॉर्म हो जाएगा तो ऐसे करके क्या पूरी लिस्त क्या करूंगा प्रेफरेस दोगा तो मैं प्रेफरेस दूँगा अपने इसाब से दो यहां पर इस तरह कि फिर आपको पालेश की कट उप के हिसाब से आपको क्या प्रेसे अपको यहाँ वह था क्या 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 जाता है कि अगर कोंद तूड्सकोट आपने वर या तो आपको किया यहां एक और विशेश फेरीश में यानी मदर्ण जहाँ और आप पे आपको क्या किया आ देगा ? एक और मकादी आ रहे का कि आप क्या कर सकते हो दोस्तों समझ में आ गया ? तो यह A Meetup प्रोची जो प्रोशीजर था जो मैंने यहां पे आपको बता दिया है लेकिन अभी भी क्या सकते कि नहीं आया हो एक टेंटेटीफ नान है तो देखो अगर मैं बात करूँ आपके पूने पिंफरी चिंचवड मुंबई महानागर तो उसके बात करूँ शेत्र नाशिक औरंगाबाद अमरावति वा नागपूर अगर इस महानागर पारिका के शेत्र तेल उच्च मादम एक शाला मदे या ग्यारवी चे प्रविश केंदी ओनलाइन प्रहुड द्वारा करन्यात यह तात मतलब अगर आप इनमें से किसी भी एक रिजन में तो वहां पर जो 11 का एडमिशन होते हैं वह आपकी सारे प्रसेजर के पर फॉर्म करते हैं अगर मन में कुछ भी डाओड है कुछ भी आसा हो आले तो अब कमें सेक्षिन में हमसा पूछ सकतो और आप वीडियो अच्छे लिगे तो वीडियो लाइक करें शानल सबसाइब करना अपके अपने चानल पर दोस्तो